और समाज को बेवकूफ़ बना रहा है कि जातिगत जनगणना होगा तब पता चलेगा। सिर्फ जातिगत जनगणना कराकर वोट लिए और सो गए तो जातिगत जनगणना के पक्ष में है, लेकिन ये मैजिक नहीं है।
मैजिक नहीं होगा रातों रात।
और चुनावी फायदे के लिए जो लोग ये बात कह रहे हैं वो देश को गुमराह कर रहे हैं। भाई आप खुद साठ वर्ष सरकार में थे, आपको किसने रोका था जातिगत जनगणना कराने से? दो पिछला जो सेंसस हुआ था देश में वो तो जातिगत जनगणना के आधार पर कराया ही गया था, उसको रिलीज नहीं किया कांग्रेस और यूपीए की सरकार ने। आप मुझे ये बताइए, किसको नहीं मालूम है कि किस जाति के कितने लोग कहाँ रहते हैं? दिन रात नेता यही चर्चा करते हैं लोग, और समाज को बेवकूफ़ बना रहा है कि जातिगत जनगणना होगा तब पता चलेगा। भाई हर बूथ पर लोगों को मालूम है किस जाति के कितने लोग रहते हैं, दिन रात तो यही गणना लोग कर रहे हैं।
अरे ये लोग तो सिर्फ आपको साढ़े आठ हजार का लालच और जातीय जनगणना का इस्तेमाल करके आपको ऐसे ही छुहारे की तरह छील कर फेंक देगा और सत्ता का बादाम माखन ये खुद खाएगा। Prashant Kishor जी बिल्कुल सही कहा कि जातीय जनगणना से देश का विकास नहीं हो सकता और ना ही देश में भला हो सकता है, क्योंकि अगर जातीय जनगणना से देश का भला होता और विकास होता तो साठ साल तो इसी के दादा परदादा नाना नानी ने इस देश में राज किया, तो बोलिए देश में कितना विकास हुआ और देश का कितना भला हुआ। इसी के बाप दादा दादा परदादा ने हिंदू मुस्लिम में बंटवारा किया, उसी का बेटा पोता चाहता है कि अब हिंदुओं को हम कई टुकड़ों में बांट दे। पहले Rahul Gandhi का जहां जहां सरकार है वहां वहां तो आरक्षण दे, वहां वहां जातीय जनगणना करवाए। कर्नाटक में Rahul Gandhi जातीय जनगणना 2015 में ही करवाया था, लेकिन अभी तक जनता के सामने वो बिल रिपोर्ट पेश नहीं किया और नहीं जनता को आरक्षण देने की बात किया है। अभी तक जो है जातीय जनगणना का रिपोर्ट Rahul Gandhi अपने पिछवाड़े में दाब कर बैठा है। Rahul Gandhi देश को गुमराह कर रहा है और जनता को बेवकूफ बना रहा है कि जातीय जनगणना से देश का भला होगा। तो याद कीजिए 2011 में जब जातीय जनगणना हुआ था तो देश के सामने क्यों नहीं रखा, जनता के सामने रिपोर्ट क्यों नहीं पेश किया, कितने को आरक्षण और कितने का रिजर्वेशन मिला। और जहां जातीय जनगणना करवा लिया है वहां वहां अभी तक रिपोर्ट पेश नहीं किया है। इससे साबित हो जाता है कि इंडिया गठबंधन सिर्फ जातीय जनगणना का मुद्दा उठा करके सोचता है कि हम सरकार में आ जाए और हम प्रधानमंत्री बन जाए, जैसे कि इसका दादा दादी और परदादा नाना नानी ने किया था। ठीक उसी तरह Rahul Gandhi अब उसी रास्ते पर जो है चलना शुरू कर दिया है। लेकिन इसके दादा दादी परदादा जातिवाद के खिलाफ था, लेकिन उसके पोता तो निकला है एकदम जातिवाद के समर्थन में, और आपको सिर्फ ठेंगा दिखाएगा, आप ऐसे ही दर बदर भटकते रहिएगा। सिर्फ जो है अब ये जाति जाति में लड़वाना चाह रहा है, सोच रहा है कि हम मोदी को लोकतांत्रिक तरीके से नहीं हटा सके तब हम इसको जातिवाद संविधान के खिलाफ खड़ा करके जनता को जो है हम मोदी को हटाए।